नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, एक बिग ब्रेकिंग न्यूज आ रही है। यहाँ पर बता दें आप लोगों को, आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारियों से जुड़ी हुई दोस्तों एक बड़ी खबर इसको कह सकते हैं। हरियाणा सरकार ने दोस्तों यहाँ पर देख पाएंगे आप लोग 13 मार्च 2024 की डेट का दोस्तों ये लेटर है। हरियाणा सरकार ने सभी प्रकार के कच्चे कर्मचारियों का डाटा मांग लिया है सभी विभागों से जो 5 साल से ज़्यादा हो गए हैं जिनको काम करते हुए। जी हाँ दोस्तों, कुछ ना कुछ बड़ा डिसीजन सरकार ले सकती है। हो सकता है आने वाले समय में आउटसोर्सिंग पॉलिसी चाहे कर्मचारी पार्ट 1 के तहत काम कर रहा है या फिर पार्ट 2 के तहत या फिर अन्य किसी पॉलिसी के तहत, जैसे IT policy है हार्ट्रॉन की या फिर किसी भी प्रकार की पॉलिसी के तहत जो भी कर्मचारी काम कर रहे हैं एक लिमिटेड टाइम के अंदर, जी हाँ एक लिमिटेड टाइम के अंदर ये डाटा मांगा गया है। आइए आप लोगों को बताते हैं क्या कुछ इसमें और ज़्यादा जानकारी है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी हर लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर चीफ सेक्रेटरी ऑफ हरियाणा की तरफ से ये जो है लेटर जारी किया गया है। यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे सभी विभागों को, बोर्डों को, कॉरपोरेशन को। इस लेटर का दोस्तों सब्जेक्ट है information regarding the contractual employee who are working in various department, board, corporation more than 5 to 7 years. जी हाँ दोस्तों, 5 से 7 साल जिनको हो गए हैं उन सभी कर्मचारियों का डाटा यहाँ पर मांगा गया है। क्या कुछ इसमें है बताया गया है, देख लीजिए। जिनको ज़्यादा समय हो गया है कुल मिलाकर यहाँ पर ये है भी ज़्यादा वालों के लिए है। यहाँ पर I am directed to refer to the subject cited about and to say that state government has decide to collect the data information with regard to contractual employee working on group B, group C and group D post in state in the following proforma within 1 week. जी हाँ दोस्तों, एक सप्ताह के अंदर अंदर 1 वीक पॉजिटिवली थ्रू स्पेशल मैसेंजर। तो स्पेशल मैसेंजर के थ्रू दोस्तों यहाँ पर जो है जानकारी मांग ली गई है एक सप्ताह के अंदर अंदर। आपके विभाग में चाहे कोई ग्रुप बी का, सी का या फिर डी का कर्मचारी है, जो भी आउटसोर्सिंग पार्ट 1 का भी हो सकता है, 2 का भी हो सकता है, किसी अन्य पॉलिसी के तहत भी लगा हो सकता है। कुल मिलाकर सभी प्रकार के कच्चे कर्मचारियों की जानकारी मांगी गई है। अब इसमें क्या है, यहाँ पर परफॉर्मा बाकायदा इन्होंने दिया है किस प्रकार जानकारी देनी है विभाग को। देखिए इन्होंने बताया है name of department, board, corporation, ठीक है, वो लिखेंगे आप लोग। फिर यहाँ पर ग्रुप बी, सी और डी के कितने कर्मचारी हैं यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे। Total number of contractual employees यहाँ पर नंबर आ जाएंगे। Total number of contractual employee working more than 10 year, जो 10 साल से ज़्यादा जिनको हो गए काम करते हुए उनकी संख्या आ जाएगी। Total number of contractual employee, employees working from 7 year, जो 7 साल से काम कर रहे हैं बट लेस देन 10 ईयर, लेकिन 10 साल से कम है, ठीक है, यानी कि 7 साल से जिनको, अ, एक तरह से कह सकते हैं 7 साल हो गए हैं लेकिन 10 साल से वो कम है, ठीक है। यहाँ पर ये चीज़ें इन्होंने मांगी हुई है।
अगले जो जो है कॉलम इन्होंने बनाया, इसमें लिखा है total number of contractual employee working from five year, जो पाँच साल से काम कर रहे हैं but less than seven year, लेकिन सात साल से कम है उनको काम करते हुए, ठीक है। आउटसोर्सिंग पॉलिसी कर्मचारियों के लिए भी बिल्कुल सेम कॉलम यहाँ पर इन्होंने बनाए हुए हैं। तो आउटसोर्सिंग पॉलिसी पार्ट दो के कर्मचारी, पार्ट एक के कर्मचारी, और यहाँ पर जैसा कि हमने बताया हार्ट्रॉन के तहत भी बहुत सारे कर्मचारी लगते हैं, आईटी पॉलिसी बनाई हुई है उसके तहत लगते हैं, या फिर अन्य कोई कोई भी पॉलिसी है। यहाँ पर देख लीजिए other than outsourcing policy part एक और पार्ट दो, यानी कि आउटसोर्सिंग पॉलिसी पार्ट एक और पार्ट दो के अलावा भी अगर किसी तरह से लगे हुए हैं, इफ़ एनी, ठीक है, इफ़ एनी यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ है, किसी भी तरह का कोई भी कर्मचारी है आउटसोर्सिंग कर्मचारी, कच्चा कर्मचारी, सभी की जानकारी यहाँ पर मांगी गई है। और यहाँ पर देख लेते हैं लास्ट में क्या बताया गया है। These instruction may be brought to the notice of all concerned for strict compliance in letter and in spirit. तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल साफ शब्दों में यहाँ पर चीज़ जो है आदेश है, स्पष्ट आदेश दिए गए हैं, वही आप लोगों को जो है इसको फॉलो करना है। कुल मिलाकर इसमें सबसे बड़ी बात यहाँ पर हम अब पॉजिटिव अगर सोचें तो हो सकता है सरकार कोई अच्छा कदम उठाए, क्योंकि देखिए पॉजिटिव हम सिर्फ इसलिए कह रहे हैं क्योंकि इलेक्शन का समय है, कुछ ना कुछ हो सकता है उनको राहत दे या फिर कोई पॉलिसी लेकर आने का कोई विचार हो, क्या कह सकते हैं, वो तो आने वाले समय में पता चलेगा सरकार क्या डिसीजन लेगी। लेकिन इस तरह के लेटर जब जानकारी कलेक्ट करनी होती है साफ साफ, तो कुछ ना कुछ अच्छे की उम्मीद लगाकर ही कह सकते हैं। तो दोस्तों आप क्या सोचते हैं इसके बारे में कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। इस लेटर के बारे में सरकार जो जानकारी इकट्ठा कर रही है, क्या आपको उम्मीद है? तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में डिस्कस करेंगे तो आप लोग भी दोस्तों जो है पार्टिसिपेट कर पाएंगे, वही जानकारी शेयर कर पाएंगे आपस में आप लोगों के विचार, तो अच्छा लगेगा। तो दोस्तों आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड आउटसोर्सिंग कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.